नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने YouTube channel पे Education zone Plus में। My name is Ayush. आज हम इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स CBSE 2022 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिसमें हम Atom And Nuclei के 2019 से लेके जितने भी क्वेश्चन Atom And Nuclei से बने हैं अप टू 2007 तक टोटल इनके क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, इनके सॉल्यूशंस को डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले जो मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे मैंने एक वीडियो बनाई थी प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पे। अब जो वीडियो बनाई थी वो मतलब ये जो वीडियो मैंने बनाई थी आप उसको देख सकते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पे। वो एक पर्सन है जिनका नाम है अर्थ त्रिपाठी, उन्होंने मेरे को तीन हफ्ते पहले, बिकॉज थ्री वीक्स एगो मैंने चैनल छोड़ ही दिया था, बट इनका मैसेज आया तो मुझे लगा कि वीडियो बनानी चाहिए, ठीक है। सर प्लीज़ उसी तरह बाकी चैप्टर के भी टर्म टू CBSE बोर्ड 2022 के लिए ऐसे ही previous year chapter wise upload करिए। तो जिन बच्चों ने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है या जिनको पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो वैसे ही आपको मैं क्वेश्चंस को अभी बना के दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक कर, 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 ये कर कर हेल्प बन, बन, बनेगा, बनेंगे हम सब के लिए, ठीक है। तो ये इन्होंने लिखा था तो मैं अब वीडियो को अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। चले अब हम अगली, अगली बात करते हैं। तो अब हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन ये है कि कोई एक प्रोटॉन दिया गया है और एक अल्फा पार्टिकल दिया गया है, <clears throat> उनकी डी ब्रोगली वेवलेंथ बिल्कुल सेम है, wavelength de Broglie wavelength same है, तो हमें उनकी रेशियो फाइंड करनी है एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल की सबसे पहले। तो अब हमें पता है कि हमारी de Broglie wavelength lambda is equal to H by root M V, two root two M Q V, जहाँ पे जो हमारा एम है वो मास होता है, क्यू चार्ज होता है, वी हमारा एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल होता है पार्टिकल का, V is the accelerating potential of the particle. तो <clears throat> जैसे हमें पता है कि वी हमारे पास एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल होता है, ठीक है, किसका, पार्टिकल का, ठीक है। तो अब देखो हमें ये रखा है कि भाई हमें एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल, हमें de, de Broglie wavelength same है, तो डी ब्रोगली वेवलेंथ हमने सेम कर दी फाइंड, ठीक है। तो हमें पता है कि जो प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन के केस में चार्ज क्यू ही होता है, मास पोटेंशियल वी ही होता है, और in case of helium alpha particle, alpha particle is simply a helium particle, इसमें जो मास होता है वो दो गुना होता है, चार्ज सेम होता है अल्फा पार्टिकल का और वेलोसिटी वी अल्फा जो दे रखी है। तो आपको पता है कि एच से एच आपका कैंसिल हो गया, एच से एच कैंसिल हो गया, अब आपने इनको ऊपर चले गए, क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं आप, टू एम क्यू <clears throat> ये यहाँ चला गया और ये यहाँ चला गया, ठीक है, ये आ गए दोनों, दोनों की जगह।
अब यहाँ पे आपने क्या करा, स्क्वेयरिंग करके two M alpha Q alpha V alpha two M Q, तो यहाँ से आपको आपका टू से टू कैंसिल हुआ। अब आपने क्या V V P because velocity accelerating potential of proton upon accelerating potential to the, uh, alpha particle <clears throat> जो हमारा हुआ वो कितना हुआ, M alpha, uh, sorry, uh, M yes M alpha upon Q alpha. तो mass of alpha particle, charge of alpha particle, ये इसके नीचे आप ये लिया है, ठीक है। सो अब आपको पता है अल्फा पार्टिकल का मास होता है चार गुना, चार गुना मास होता है प्रोटॉन से, ठीक है, अल्फा पार्टिकल का मास, और टू टाइम्स चार्ज होता है अल्फा पार्टिकल का, ठीक है। ये आपको बता रखी है अल्फा पार्टिकल की कंडीशंस, मैंने सब कुछ आपके लिए बनाया है यहाँ पे, ठीक है। व-, वैसे प्रोटॉन, तो प्रोटॉन की C M P, M P cancel हुआ, ये कैंसिल हो गया, तो कितना बचा एट, एट रेशो वन। तो हमारी जो वैल्यू आई कि जो हमारी वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, eight ratio one accelerating potential of proton to the ratio of accelerating potential proton to the alpha particle, ये हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट है उनकी स्पीड की, इनकी स्पीड की हमें रेशो निकालनी है, तो स्पीड की रेशो मैं आपको बताता हूँ कैसे निकलेगी। So we can also write that de Broglie wavelength, हम इसीलिए ये भी एक फॉर्मूला है, मैं आपको फॉर्मूले जितने भी हैं वो मैं सारे अंडरलाइन कर दूंगा, आप इनको लिख सकते हैं जिससे आपको पता लगे, ठीक है। देखो तो सबसे पहले हमने ये फॉर्मूला लिया, यूज़ किया, we have the de Broglie wavelength के लिए फॉर्मूला है, this is the formula of de Broglie wavelength, है ना, ये डी ब्रोगली वेवलेंथ का फॉर्मूला है एक। नेक्स्ट, नेक्स्ट भी एक डी ब्रोगली वेवलेंथ का फॉर्मूला है ये वाला, ठीक है, जहां पे हमें क्या फाइंड करना है, स्पीड फाइंड करनी है, है ना। फॉर्मूला तो हमें पता ही है, ये आपको पता होगा, ये आपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पढ़ा वो उसमें है, ठीक है। देखो अब हम डिस्कस करते हैं, देखें, so where H is the Planck constant, H हमारा प्लैंक, प्लैंक्स कांस्टेंट है, एम है mass of the particle, M है mass of the particle and V is the speed of the particle. हमें पता है कि वेवलेंथ जो है प्रोटॉन की वो अल्फा पार्टिकल की वेवलेंथ के इक्वल है, तो wavelength of proton is equal to alpha particle, so mass of alpha particle is equal, mass of alpha particle four times होता है मास ऑफ प्रोटॉन से, ठीक है। सो अल्फा पार्टिकल की जो वेवलेंथ होगी, वेवलेंथ जो होगी अल्फा पार्टिकल की, क्योंकि यहाँ पे मास जो ये है, ठीक है, so L H by four, four mass of proton into velocity of proton. Now हमें पता है दोनों के इक्वल है, तो एच जो अल्फा की बात कर दी वो तो अल्फा की बात है, ये तो हमने अल्फा जो हमारा प्रोटॉन था, प्रोटॉन में तो कुछ चेंज नहीं होगा, बट हम अल्फा पार्टिकल में जो हमारा मास होता है वो फोर टाइम्स होता है प्रोटॉन से, और वेलोसिटी अल्फा पार्टिकल से भी ही होती है, ठीक है। तो हमें पता लग गया कि एच से ये एच से एच कैंसिल हुआ, मास ऑफ प्रोटॉन से मास ऑफ प्रोटॉन कैंसिल हो गया, हमें वेलोसिटी ऑफ अल्फा पार्टिकल में वेलोसिटी ऑफ, या वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन को हम ये जो प्रोटॉन है वेलोसिटी प्रोटॉन की है इसको यहाँ ऊपर ले गए, सो फोर वहाँ चला गया, सो हमारे पास ये रेशियो आई कितनी, velocity of proton by velocity, uh, to the ratio of, uh, ratio of proton velocity speed of proton to the speed of alpha particle is equal to four, तो ये फोर है, ठीक है, <clears throat> कितनी है फोर।
नेक्स्ट है, तो नेक्स्ट को हम डिस्कस करेंगे। Question number second, show that the radius of the orbit, show that the radius of the orbit in the hydrogen atom, जो रेडियस है आपको रेडियस का फॉर्मूला पता होना चाहिए सबसे पहले, जहाँ पे पता है रेडियस ऑफ ऑर्बिट जो वेरी कर रही है N square, where N is the number of orbit, N क्या है number of orbit, where N is the principal quantum number of the atom, ठीक है। <clears throat> तो देखो ये 2015 में आया, तो हमने, हमें पता है according to the Bohr theory of hydrogen atom the angular momentum of a revolving electron, जो एंगुलर मोमेंटम होता है हमें पता है M V R is equal to N H by two pi होता है, जहाँ पे एम है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, जहाँ पे वी है वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, जहाँ पे आर है रेडियस ऑफ ऑर्बिट, जहाँ पे एन है principal quantum number of the atom, जहाँ पे एच है प्लैंक्स कांस्टेंट। अब हमें पता है अगर कोई if an electron of the mass M, कोई एक इलेक्ट्रॉन जिसका मास एम है और जो वेलोसिटी we से मूव कर रहा है कोई इलेक्ट्रॉन और सर्कुलर ऑर्बिट में मूव कर रहा है जिसका रेडियस are है, तो सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होगी M V square by R. अब हमें पता है कि also the charge on the nucleus, जो न्यूक्लियस पे आपको पता है न्यूक्लियस पे जो चार्ज होता है वो जेड ई होता है, ठीक है। The force of electrostatic attraction between the nucleus and the electron, तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन होती है न्यूक्लियस के बीच में और, और इलेक्ट्रॉन के बीच में, the force of the force of the electrostatic attraction between the nucleus and the electron will provide the necessary centripetal force. तो वो एक नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स को प्रोवाइड करता है, जो आपको पता है force is equal to one by four pi epsilon naught, ठीक है, और जेड ई, because जहाँ पे आपने ये इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ा है, आप one by four epsilon naught Q one Q two by R square, जो आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ा है one upon four pi epsilon naught Q one Q two, तो क्यू वन क्या है, it will be the nucleus जो है जेड ई चार्ज, और इलेक्ट्रॉन का चार्ज ई ही होता है अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है। तो आपको आ गया, ये आपको पता है इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू समथिंग एट एट टाइम्स होती है, नाइन टाइम्स होती है, के इसकी वैल्यू के बोलते हैं इसको, इसको हम बोलते हैं electrostatic constant Z E square, Z E square by R square, ये आ गया। तो K is equal to one by four pi epsilon naught M V square by R, M V square by R है, हमने बता दिया कि ये जो फॉर्मूला आ गया के जेड स्क्वायर बाय इसके इक्वल है। तो यहाँ से हमने, यहाँ से हमने क्या निकाल दिया, यहाँ से हम रेडियस, यहाँ से हमने स्पीड निकाल ली। स्पीड निकालने से क्या हुआ, हमें यहाँ पे रेडियस भी निकाल सकते हैं। तो मैं रेडियस निकालता हूँ, हमें रेडियस पूछा, हम रेडियस निकाल देते हैं। तो हमें पता है हमने इन दोनों को किया, जो हमारे पास वी ये आया था, ठीक है। हमने क्या करा कि अब हमें पता है कि मुझे विलो-, मुझे वेलोसिटी मिल चुकी है, ठीक है, वी मिल चुका है, मुझे क्या मिल चुका है, वी मिल चुका है। तो हमने जब इन दोनों को आमने सामने रखा था, that is M V square by R, तो जो वी था, वी की वैल्यू जो एम बाई are हमने एम बाई आर साइड में लिया, वी का हमने स्क्वायर कर दिया। <coughs> <coughs> तो वी एस को स्क्वायर किया, <coughs> ये सेम रहा। तो रेडियस हमने यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई जो भी चीज़ें करी वो हमने करी और आंसर आ गया है, ठीक है। तो हमें पता लगा कि जो रेडियस है वो, वो directly proportional to principal quantum number का स्क्वायर, ठीक है, वो आ गया। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ये आपको दे रखा है गीगर और मार्सडन एक्सपेरिमेंट के बारे में, ठीक है। गीगर और मार्सडन एक्सपेरिमेंट ड्यूल नेचर में है, ये मेरे को पता है। Geiger and Marsden experiment scattering of alpha particle by a thin foil of gold, draw the trajectory of alpha particle in the Coulomb, uh, field of a target nucleus, explain briefly how one get the information on the size of the nucleus from the study. अब देखो, from the relation R is equal to R naught A power one by three where, where R naught is a constant, जहां पे A आपका मास नंबर है न्यूक्लियस का। आपको बताना है कि nuclear density, nuclear matter density independent है मास नंबर पे। अब मैं आपको एक चीज बताऊंगा, देखो आपको लगा होगा जब मैं आपको बोल रहा था ये क्वेश्चन तो आपको लगा होगा यार क्या क्वेश्चन है, ये आपका थ्योरेटिकल है, ठीक है, जो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि न्यूमेरिकल में बड़ा मजा आता है, बट जो थ्योरी पढ़ते हैं उसमें थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। थ्योरी, थ्योरी, थ्योरी लर्न करने में हमें भी प्रॉब्लम, टेक्निकल जो पर्सन होता है उसको प्रॉब्लम आ जाती है। सो फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो देखो, ये देखो, तो आपको मैं ट्रेजेक्टरी ऑफ पार्टिकल, ठीक है, तो आपको पता है कि कोई एक अल्फा पार्टिकल गया, अब अल्फा पार्टिकल गया, जैसे ही ये टर्न हुआ, because alpha particle turn हुआ, यहाँ पे टर्न हो गया, एटॉमिक न्यूक्लियस से वो टर्न हो गया, ठीक है। और अब हम बात करते हैं फिर आगे का करना, फ्रॉम दिस एक्सपेरिमेंट, जो मैंने एक्सपेरिमेंट आपको दिया गया है, इसमें आप देख सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा most of the alpha particle straight through the gold foil, तो ज़्यादा से ज़्यादा अल्फा पार्टिकल पास क्या कर रहे थे, स्ट्रेट कर रहे थे, गोल्ड फॉइल जा रहे थे। It means they do not suffer any collision, it do, do not suffer any collision with gold atom. <clears throat> तो हमने क्या देखा इस गीगर और मार्सडन एक्सपेरिमेंट से कि ज़्यादा से ज़्यादा अल्फा पार्टिकल, अ, गोल्ड फॉइल से स्ट्रेट ही मूव हो जा रहे थे, उनको कोई कोलिजन गोल्ड Atom से नहीं हुई, कोई भी उनकी अट्रैक्शन नहीं हुई, ठीक है, कोलिजन नहीं हुई। तो एक alpha particle about and one alpha particle in every 8000 alpha particle, तो एक अल्फा पार्टिकल हर आठ हज़ार अल्फा पार्टिकल में वो डिफ्लेक्ट हो रहा है 90 डिग्री से ज़्यादा। As most of the alpha particle, ज़्यादा से ज़्यादा अल्फा पार्टिकल क्या कर रहे थे, वो अनडिफ्लेक्टेड थे और will get deflected, few get deflect, तो ज़्यादा से ज़्यादा अल्फा पार्टिकल डिफ्लेक्ट नहीं हो रहे थे और थोड़े से उनमें से डिफ्लेक्ट हो जा रहे थे। इसी वजह से हमने बोला कि मोस्ट ऑफ द स्पेस जो Atom के बीच में है वो खाली है, और जो सेंटर है Atom का, जो सेंटर ऑफ Atom में क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, तो वहां पे एक न्यूक्लियस एग्जिस्ट है, तो वहां से न्यूक्लियस की जान पहचान हुई कि भैया न्यूक्लियस क्या होता है, उसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसमें प्रोटॉन होते हैं, ठीक है। तो अब नेक्स्ट हम सेकंड पार्ट जो हमने और पार्ट में दिया था वो क्या है, सॉरी वही पार्ट चल रहा है, तो यहाँ पे एम क्या है, तो हमें पता है कि एम क्या है, एवरेज मास है न्यूक्लियॉन का, और आर जो है वो रेडियस है, न्यूक्लियर रेडियस है।
तो और मास ऑफ न्यूक्लियस क्या होता है, इन दोनों का product, that is the average mass of nucleon and the radius of nuclear radius. So A is a mass number of element. So volume of the nucleus, what is the volume of nucleus? For nucleus एक, एक स्फेरिकल पोर्शन है जिसमें हमने उनकी बात करी four by three pi R cube, जहाँ पे हमने उन्होंने बताई रखा है कि आर जो है R naught A power one by three, जहाँ पे हमने बताया, तो वहाँ पे वॉल्यूम है V is equal to four by three pi R की जो वैल्यू वो R naught A power one by three. तो वहीं से हमने बात करी कि four by three pi R naught का क्यूब आ गया और ए, ए ऐसे ही आया। तो वहीं पे न्यूक्लियर डेंसिटी क्या होती है, न्यूक्लियर डेंसिटी होती है rho is equal to M A by V. Formula direct he learn कर लो आप, rho M A by V, वहाँ पे आपको we we put करना है। वी आपने पुट किया, वी की वैल्यू क्या है यहाँ पे, वी की वैल्यू जो यहाँ पे वैल्यू थी वो इसमें पुट कर दो। So four by three pi R naught cube और ए, तो वहीं पे आपने इसको कैलकुलेशन की और आपने बताया। अब आपको पता लगा कि क्या <clears throat> जो ये आपको इसको बोल रहे हैं न्यूक्लियर डेंसिटी, क्या जो आपकी न्यूक्लियर डेंसिटी में कोई, अ, एक, अ, एटॉमिक मास नंबर आ रहा है? नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि जो न्यूक्लियर डेंसिटी है वो इंडिपेंडेंट है मास नंबर पे। सिंपल बात है यार, जो चीज़ नहीं आ रही वो किस इंडी-, वो डिपेंड कैसे हो सकती है, तो वो है ही नहीं, मास नंबर है ही नहीं रिलेशन में न्यूक्लियर डेंसिटी के, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो मास नंबर के इंडिपेंडेंट है। हाँ, अगर ये बात बोल सकता है कि are not के डिपेंड पे कर रही है, मास पे डिपेंड कर रही है न्यूक्लियस के, ठीक है, सिंपल। अगला, अगला क्वेश्चन हमें क्या दिया था इसमें, इसी में ही कि न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होता है। देखो न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन में बहुत सारे रिएक्शंस आ रखे हैं, बहुत सारी डेफिनेशंस पूछी हैं, तो यही मैं डेफिनेशंस बार-बार आपको रिपीट नहीं करूंगा, आप इन्हीं डेफिनेशन को लेके <clears throat> चल जाना, ठीक है। तो न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होता है कि डिसइंटीग्रेशन प्रोसेस होता है, जिसमें न्यूक्लियर फ्यूजन की बात कर रहा हूं, जिसमें हैवी न्यूक्लियस क्या होता है, टूट जाता है, दो न्यू, दो एक पत, एक, एक, एक हैवी न्यूक्लियस, एक बहुत भारी न्यूक्लियस दो एक हल्के हल्के न्यूक्लियस में टूट जाता है, और जो हल्के हल्के न्यूक्लियस में जो टूटता है बट उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, that means nuclear fission. और हम यहाँ बात कर रहे हैं <clears throat> uranium, uranium का एटॉमिक नंबर 92 and that is mass number 235, जहां पे हमने न्यूट्रॉन से उसकी रिएक्शंस को कराया, और वहीं पे हमारे पास क्या बन गया, barium, that is a barium 56 141 plus krypton 36 92 and that is 3 times of neutrino. याद ना, ये न्यूट्रिनो होता है, that is a neutrino. <clears throat> कई बार हम इसको एंट्री न्यूट्रिनो दूसरा होता है। और यहाँ पे that's a large amount of heat नहीं, जो उसको बोलते हैं हीट रिलीज्ड। कई बार जेई की तैयारी करेंगे आप देखेंगे किसी इंस्टीट्यूट में तो वो इसको लिखते हैं हीट रिलीज्ड। <clears throat> तो एनर्जी रिलीज्ड हो रही है पर न्यूक्लियर फिजन में, वो हो रही है जो यूरेनियम से रिलीज एनर्जी हो रही है वो 200.4 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है न्यूक्लियर फिजन। अब आपको पता है न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में, न्यूक्लियर फ्यूजन आपको पता लग गया। न्यूक्लियर फ्यूजन हमारा होता है कि कोई एक हैवी न्यूक्लियस जो ब्रेक होता है दो लाइट न्यूक्लियाई में, बट उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। अब <clears throat> न्यूक्लियर फ्यूजन, फ्यूज का मतलब दोनों एक ज-, एक, एक जगह के जुड़ेंगे, that means दो हल्के हल्के जो न्यूक्लियस टूटे थे, जो न्यूक्लियस टूटे थे वो वापस से आके जुड़ेंगे और वो एक हैवी स्टेबल न्यूक्लियाई बनाएंगे। उसी का मतलब होता है कि जो मास है वो <clears throat> So when two or more light nuclei combine हो जाएँगे स्टेबल न्यूक्लाई न्यूक्लियस में तो पार्ट जो होगा मास का वो डिसअपियर हो जाएगा और इस प्रोसेस में जो एनर्जी हो वो कन्वर्ट हो जाएगी। तो मास है जो वो कन्वर्ट हो जाएगा एनर्जी में तो उसको न्यूक्लियर फ्यूजन कहते हैं। <clears throat> ठीक है, अब यही बात थी। अब वहाँ पे आपको एक क्वेश्चंस गिवन था, मैं अगर मैं क्वेश्चंस पे आपको क्वेश्चन पे आपको लेके चलूँ तो वहाँ पे आपको एक क्वेश्चन गिवन था। भैया आपको एक क्वेश्चन गिवन था, आपको इसमें कहा था एनर्जी कितनी रिलीज हुई है, तो एनर्जी कितनी रिलीज हुई है मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, सिंपल है, हम क्वेश्चंस पे चलते हैं। डाटा डूटा हमें सब कुछ गिवन था, हम क्वेश्चंस को करेंगे सॉल्व। सबसे पहले आपको एक गिवन दे रखा था, ये भी गिवन दे रखा था, ये भी गिवन दे रखा था, ठीक है। अब आपको एनर्जी कितनी रिलीज हुई है, तो अगर मैं आपको बात बताऊँ तो एनर्जी कितनी रिलीज हुई, हमें पता है कि हाइड्रोजन Atom में वन और टू, ठीक है, वन और थ्री ये आपको दिया था, ठीक है। तो अगर हमने इनको जोड़ा, अगर हमने इनको जोड़ा तो one two one three four times of helium, जो आप देख सकते हैं इसमें four times of helium zero one, तो आप इसमें जो आपका मास है, because जो मास डिफेक्ट होता है वो कितना है टू पॉइंट जीरो, जो वैल्यू दे रखी थी उसको प्लस करेंगे थ्री पॉइंट वन जीरो से, माइनस करेंगे समथिंग इससे, और हमारे पास वैल्यू ये आ जाएगी यूनिट्स में। एनर्जी कितनी रिलीज हुई, जो ये वैल्यू है वो जो वैल्यू हमें दी थी nine thirty one point five milli electron volt. इन क्वेश्चंस को आप ढंग से करें, ये जो आपको वन यूनिट की जो वैल्यू थी वन यूनिट से मल्टीप्लाई करेंगे हम, क्योंकि एक यूनिट को हम मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास 17.589 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगा जो वैल्यू थी, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारे पास ये था कि हमें डी ब्रोगली वेवलेंथ फाइंड करनी है इलेक्ट्रॉन की। तो डी ब्रोगली वेवलेंथ के लिए कोई फाइंड करना इलेक्ट्रॉन की, जब हमें n is equal to two दिया, भैया सिंपल क्वेश्चन दे रखा है, डी ब्रोगली वेवलेंथ करनी है फाइंड इलेक्ट्रॉन की, तो हमें पता है कि भाई डी ब्रोगली वेवलेंथ इलेक्ट्रॉन की फाइंड करनी है, तो मुझे पता है कि मेरा जो फॉर्मूला होता है lambda is equal to square root of two m K E K, और जो के होता है ई के होता है वो काइनेटिक एनर्जी होती है। जो काइनेटिक एनर्जी जो हमें दे रखी है यहाँ पे उसको क्यू वी भी लिख सकते हैं, क्यू वी ई वी भी लिखते हैं इन केस ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो चार्ज आपको दे रखा है उसके हिसाब से। तो अब मुझे एन इज इक्वल टू कितना दिया था, टू दिया था, तो ई मतलब एनर्जी है, तो energy thirteen point six electron volt by N square, जहाँ पे एन क्या है टू है, तो फोर आ गया स्क्वायर करके, तो इसकी वैल्यू थर्टीन पॉइंट फोर, थर्टीन जो भी वैल्यू आप निकालेंगे निकालो, वैल्यू कैलकुलेट करो, <clears throat> ठीक है। क्या वैल्यू कैलकुलेट करके आपको पता है कि two into mass, what is mass, mass क्या है इलेक्ट्रॉन का nine point one into ten power minus thirty one, और यहाँ पे जो आपकी निकाली है जो thirteen point six electron volt upon N square से वैल्यू आई है वो है three point four into ten, three point four into one point six into ten power minus nineteen, जो वैल्यू आई है वो zero point zero six seven newton metre में वैल्यू आई है, वो आ गया, आपका आंसर आ गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो जल्दी से, क्या क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करते हैं, फिफ्थ की बात करते हैं कि हमें एक शॉर्टेस्ट वेवलेंथ बात करनी है। तो shortest wavelength of the spectral lines emitted in the Balmer series, shortest wavelength में आपको बात करनी, मैं आपको सिंपल बताता हूँ शॉर्टेस्ट वेवलेंथ में क्या होता है कि एन वन की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास जो भी हमें दे रखी है, बाल्मर की बात है लाइमन बाल्मर, बाल्मर में एन को टू लेते हैं, बट जो हम शॉर्टेस्ट वेवलेंथ बात करें तो एन टू को, एन टू को हमारे पास क्या होता है अल्फा होता है, because it will be alpha, क्योंकि शॉर्टेस्ट की बात है। अगर लॉन्गेस्ट की बात करी थी, ये मैं शॉर्टेस्ट की बात कर रहा हूँ, ये मैंने शॉर्टेस्ट की बात करी। अब देखो हम आगे चलते हैं, इस क्वेश्चन को पूरा करते हैं।
देखो तो एक क्वेश्चन दिया हमें, सिंपल दिया क्वेश्चन। शॉर्टेस्ट के लिए एन वन को हमने टू लिया और एन टू को टू अल्फा लिया और जेड वन क्यों लिया? देखो जेड वन इसलिए लिया क्योंकि हमें हाइड्रोजन Atom की बात करी है, तो अब टेन की पावर सेवन दे रखी है। कितनी बात है देखो मैं बताता हूँ, आर की वैल्यू टेन की पावर सेवन दी है यहाँ पे, कभी कभार कुछ और दी होती है तो उसको लेना पड़ता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे वन, तो अब मुझे पता है कि one ten power seven upon four है। देखो यहाँ पे आ गया ten power seven upon four. अब मुझे रेसिप्रोकल कर दिया मैंने, तो four by ten power seven आ गया, जिसकी वैल्यू मुझे ये मिली जो वेवलेंथ की फॉर्म में, ठीक है। अगला एक क्वेश्चन चलते हैं। मेन क्वेश्चन, मेन मेन मेरे मेरे भाइयों, ये मेन मेन फॉर्मूला यही है। फॉर्मूला याद रखो और लॉन्गेस्ट और शॉर्टेस्ट की बात याद रखो। देखो फॉर्मूला पता है आपको, आप अगर शॉर्टेस्ट की बात करें तो शॉर्टेस्ट में एन टू हमारा हमेशा ही इन्फिनिटी रहेगा, और लॉन्गेस्ट की बात करिए, अगर मैं लॉन्गेस्ट भी ही करा दूं तो लॉन्गेस्ट में जो एन टू है आपका, अगर शॉर्टेस्ट की बात करिए तो वो इन्फिनिटी आएगा, अगर लॉन्गेस्ट की बात करिए, अगर मैं आपको पीछे मैं लिख ही देता हूँ एक जगह ना, प्रॉब्लम पड़ेगी, ये मैं आपको लिख देते हैं, in case of shortest, in case of shortest wavelength, in case of long wavelength, मैं यही क्वेश्चन बता रहा हूँ, यही क्वेश्चन अगर इसमें आपको लॉन्ग दे दिया हो, लॉन्गेस्ट वेवलेंथ में आपको क्या करना है, लॉन्गेस्ट वेवलेंथ में आपको अगर बालमरी बात करें तो एन वन तो भैया टू ही रहेगा आपका, एन वन तो आपका टू ही रहेगा, ठीक है। बट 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 जो एन टू है वो आपके पास क्या आएगा, थ्री आएगा। कितना आएगा, थ्री आएगा, याद रखना इस बात को, कितना आएगा, थ्री आएगा। तो वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है, इन केस ऑफ लॉन्गेस्ट, क्योंकि आपका बुरा नहीं होना चाहिए, आपको अगर कोई भी क्वेश्चन पूछे किस टाइप किसी तरीके से पूछे आपको आना चाहिए वो क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर रहे हैं। और हाँ एक और बात, ये वो क्वेश्चन बड़ा रिपीट हुआ है, ये वाला क्वेश्चन बड़ा बहुत ही रिपीट हुआ है, ये वाला, ये वाला देखो फॉरेन में आया था 2016 में, और ये हमारे पास सीबीएसई में 2016 में ही आया था, ठीक है। तो फॉरेन में भी आया और सीबीएसई में भी आया है। नेक्स्ट हमारे पास आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है। देखो 2016 में और ये 2013 ऑल इंडिया में आया था हमारे पास, ये 13 में फिर 16 में आया, रिपीट हुआ। तो आयोनाइजेशन एनर्जी होती है कि भाई मिनिमम एनर्जी कितनी चाहिए किसी इलेक्ट्रॉन को ग्राउंड स्टेट से आने निकलने में। तो minimum energy required to free the electron from the ground state of the hydrogen atom, उसको हम आयोनाइजेशन एनर्जी कहते हैं। और आयोनाइजेशन एनर्जी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है मास के।
क्यों क्यों बताया? क्योंकि <laughs> क्वेश्चन दे रखा है। तो ionization energy will be directly proportional to mass. That means आपको बताया how would ionization, ionization energy बता दिया आपने कि भाई एक मिनिमम एनर्जी होती है जिसमें इलेक्ट्रॉन को हम निकालते हैं, निकालते हैं ग्राउंड स्टेट से, ठीक है। मिनिमम एनर्जी होती है जिसमें हम इलेक्ट्रॉन को ग्राउंड स्टेट से निकालते हैं, remove the electron from the ground, ground state. तो how would the ionization energy changes when the electron in the hydrogen atom is replaced by a mass of 200 times then that of electron but the having the same charge. तो क्या बोला उन्होंने, भैया यहाँ पे जो आयोनाइजेशन एनर्जी है वो, वो चार्ज पे डिपेंड नहीं कर रही है, मास पे डिपेंड कर रही है। तो मास दो गुना होगा तो आयोनाइजेशन एनर्जी भी दो गुना हो जाएगी, दो सौ, सॉरी, दो सौ गुना हो जाएगी। अगर आपको यही बात बोल दी कि आयोनाइजेशन एनर्जी 500 गुना, तो ये मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, 500 एम आ जाएगा। तो आयोनाइजेशन अगर मास इसका 500 हो गया तो आयोनाइजेशन एनर्जी 5 टाइम्स हो जाएगी, सिंपल। देखो क्वेश्चन नंबर 7 है। क्वेश्चन नंबर 7 क्या होता है, आपको एक बेसिक न्यूक्लियर प्रोसेस रखना पड़ता है। Write the basic nuclear process involve in the beta emission. तो बीटा एमिशन में एक, एक आपके पास एक प्रोसेस होता है जिसमें, जिस प्रोसेस को हम एक्सप्लेन करेंगे कि भाई for a beta plus decay, for a beta plus decay, so a proton transform into neutron. So for a beta plus decay a proton transform into neutron within the nucleus according to this. Beta decay में क्या होता है, that is this, तो न्यूट्रॉन प्लस इलेक्ट्रॉन, तो this will be the N neutrino for a beta decay. Example ये सोडियम का, सोडियम में आपको पता है एटॉमिक नंबर 11, मास नंबर 22, तो वैसे ही हमने इलेक्ट्रॉन को किया, ये 10 हुआ, 22 हुआ, इलेक्ट्रॉन प्लस है this. In fact lighter active radioactive nuclei, so lighter radioactive isotopes जो भी होती हैं उनका जो जेड होता है, एटॉमिक नंबर होता है, वो 70 से कम होता है, जिससे डिके होता है मोस्टली बीटा डिके, ठीक है, ठीक है। तो जो कार्बन होता है, कार्बन जो भी है, ठीक है, जो हमारा कार्बन है, कार्बन में जो हमारा बी है, जो भी हमारा बन रहा है, ये एक्स हमारा पोसिट्रियोन है, एक्स हमारा पोसिट्रियोन है, ठीक है, पोसिट्रियोन है, तो ये हमारे पास आ गया। तो वैसे ही आप यहाँ से देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे पूछा है, वैल्यू किसकी पूछी है आपको, आपको पूछी है, हाँ ये देखो यहाँ पे क्वेश्चन था जहाँ पे आपको चीज़ें पूछी थी, ठीक है, value X Y Z and A B C, तो X Y Z A B C मैंने आपको डा-, यहाँ डा-, डाल दिया, आप देख सकते हैं क्वेश्चन में ये जो आपकी वैल्यू है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, because question बहुत ज़्यादा है, मैं आपको बताऊँ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, सिर्फ मेरे को उस पर्सन ने क्वेश्चंस को बताने के लिए कहा है तो मैं क्वेश्चंस को बता भी रहा हूँ, पर इनके सॉल्यूशंस भी बता रहा हूँ, बट आपको पता है वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आपको देखने में भी प्रॉब्लम आएगी। सो अ 12.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी बीम है जो एक्साइट हो रही है हाइड्रोजन Atom पे रूम टेम्परेचर पे, तो डिटरमाइन द वेवलेंथ, आपको वेवलेंथ डिटरमाइन करनी है, ठीक है।
तो आपको पता है कि ग्राउंड स्टेट में in the ground state the energy of gaseous hydrogen atom minus thirteen point six electron volt होती है ग्राउंड स्टेट पे हाइड्रोजन Atom की एनर्जी। तो जब वो बॉम्बार्ड हुआ twelve point, twelve point electron volt की एनर्जी से, <clears throat> इलेक्ट्रॉन बीम से, तो माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स जो हुई प्लस हुई twelve point five electron volt से, तो वो जो उनको माइनस करके minus one point one electron volt आ गया। तो इलेक्ट्रॉन जंप हुआ, कहाँ से जंप हुआ इलेक्ट्रॉन? एन वन से लेके एन थ्री तक जंप हुआ वो। अब जंप क्यों आपको पता ही होना चाहिए कि अगर ये एनर्जी वन पॉइंट ये जो एनर्जी आप कैलकुलेट करनी पड़ेगी इतने में आती है, तो एनर्जी जो है थर्ड में minus thirteen point six upon three square minus five point one point five electron volt है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑन डी एक्साइटेशन जो इलेक्ट्रॉन है वो जंप हो रहा है एन थ्री से लेके एन टू में, तो वो बाल्मर सीरीज को राइज कर रहा है जो उन्होंने बता रखा है। कौन सी सीरीज बताई? बाल्मर बताई, सिंपल। अगला ये, ये लाइमन में भी जंप कर सकता है। नेक्स्ट है, चार न्यूक्लियाई हैं वो अंडरगो कर रहे हैं। देखो कोई, कोई एक चार न्यूक्लियाई है, आपको एक वन, वन मार्क्स में क्वेश्चन दिया 2018 में कि भाई चार न्यूक्लियाई हैं वो फ्यू-, फ्यूजन में जा रहे हैं। अब आपको फ्यूजन क्या होता है? फ्यूजन मतलब कोई भी, कोई भी एक लाइटर न्यूक्लियाई जुड़ते हैं आके तो उसको बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। तो किस, अ, पेरेंट और डॉटर न्यूक्लियस में से किसकी ज़्यादा बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन होगी? तो भैया डॉटर की होगी। डॉटर की क्यों होगी? Daughter nucleus has a binding energy per nucleon. For example, example देता हूँ, कोई, कोई एक, अ, लेडी है, उस लेडी ने अगर एक, एक बेबी को ब-, बे-, बे-, बेबी, बेबी को अगर बर्थ दिया, किसी जन्म हुआ उसका, तो that means वो उसे ग्रो ज़्यादा करेगा। ग्रो ज़्यादा करने का मतलब क्या होता है कि फीचर्स जो भी होंगे, जैसे बोलते हैं न्यू न्यू लेटेस्ट मोबाइल आते हैं तो उनमें ज़्यादा फीचर्स होते हैं, क्यों? क्योंकि वो देखते हैं कि पिछला मॉडल ऐसा था, ठीक है ना। तो the mass of the nucleus simple है, मतलब अगर वो उसमें एक ज-, जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे बंदे को, ठीक है ना। The mass of the nucleus, जो मास होता है न्यूक्लियस का वो लेस होता है। The mass of the heavier nucleus जो होता है डॉटर का वो लेस होता है then the sum of the mass of combined nuclei. और मास डिफेक्ट मोर होता है, mass defect in more in daughter nuclei, so binding energy more. जो मास डिफेक्ट ज्यादा होगा तो भैया बाइंडिंग एनर्जी भी ज्यादा होगी पर न्यूक्लियन से, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया कि बोहर पोस्टुलेट क्या करता है, बोहर पोस्टुलेट को डिफाइन करो। तो बोहर पोस्टुलेट मैंने आपको बताया था M V R is equal to N H by two pi, जो यही सेम चीज था। और आपको पता है कि अगर सरकमफ्रेंस के लिए two pi R is equal to N lambda questions में यूज हो रहा है, मैं पहले ही बता रहा हूँ, M V R is equal to N H by two pi, angular momentum का equation two R two pi R is equal to N lambda question में यूज हो रहा है। De Broglie wavelength H by P होती है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सरकमफ्रेंस के लिए two pi R is equal to N H by, ये सरकमफ्रेंस के लिए यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास how de Broglie wavelength. एक हाइड्रोजन Atom वो ग्राउंड स्टेट पे था, उसने फोटोन को, फोटोन जो फोटोन है वो एक्साइट हुआ फोर्थ लेवल पे, फोर्थ लेवल पे एक्साइट हुआ, तो एक तो आपको एनर्जी पता है third minus thirteen point six N square, तो आपको वे-, जो वैल्यू आई वो minus zero point eight five electron volt आई। फ्रीक्वेंसी भी एस्टिमेट करनी है तो आपको पता है कि H nu is equal to जो भी फोर्थ, फोर्थ को माइनस करो ई जी से। अब ई जी क्या है भैया? ई जी मतलब energy in the ground state, क्योंकि वो ग्राउंड स्टेट से ही उठा तो ground state minus thirteen point six होती है और वैसे आपका minus zero point eight five आई। तो टोटल कैलकुलेट किया तो three point zero eight into ten power fifteen आया, जो भी हमारा आंसर था <clears throat> फ्रीक्वेंसी। नेक्स्ट एक रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई जिसकी हाफ लाइफ 10 साल है और भैया how long will it take for the activity to reduce 3.125%। तो भैया सिंपल बात कही कि हाफ लाइफ एक रेडियो एक्टिव सैंपल है, उसकी हाफ लाइफ कैपिटल टी जो है वो 10 ईयर्स है और कितना टाइम लेगा वो एक्टिविटी को रिड्यूस करने में, तो आपको वो पूछा है स्मॉल टी बोली है। तो भैया आपको पता है कि N, N by N naught is equal to E lambda, जहाँ पे एन है वो आपको सिंपल बता दिया, तो एन बाय एन नॉट की वैल्यू 3.125% दी है, परसेंट दी है, डैट मीन्स उसमें वन बाय थर्टी टू आप कर लेंगे, ठीक है, N by N naught one by thirty two, simple approximately ले लिया आपने, N E power minus lambda हो गया, ठीक है, जाके। So decay constant 0.693 by T होता है, तो 0.69 बाई थ्री आपने यहाँ से कर दिया, फाइव टी है। अब यहाँ टी क्या है, हाफ लाइफ है, what is T, T will the half life. तो यहाँ पे जो टी है उसकी वैल्यू भर दो, कितनी है टी, हाफ लाइफ कितनी है, दस, दस है ना पचास, तो टोटल आंसर कितना आएगा, 50 आ जाएगा, ठीक है ना। कैलकुलेट देख सकते हैं आप, इसकी वी-, इस, इस वीडियोस को आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आपके पास कि भैया आपने न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन को भैया एक्सप्लेन करना है प्लॉट के साथ, तो प्लॉट आपका ग्राफ दे रखा है ये, और यहाँ पूछ सकते हैं कि भैया अब हमारे पास न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन मैंने सबको लिखा है पीछे, अगर आपको दोबारा पढ़ना है तो दोबारा पढ़ सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट हम चलते हैं कि हमें ऑर्बिटल पीरियड इलेक्ट्रॉन का फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में, तो orbital period of the electron on the first excited state, तो टू पाई आर, जो पीरियड होता है वो टू पाई आर होता है, सॉरी टू पाई आर होता है। So two T is equal to two pi R, तो जो आर है हमारे पास वो कितना होता है, रेडियस कितना होता है, कौन से क्वेश्चन पे थे फ्रेंड्स, ये हम थे, हम कौन से पे थे, हम थे या ये क्वेश्चन पे थे हम। तो हमने क्या बोला, हमने बोला कि calculate the orbital period of the electron in the first excited state. तो हमें पता है कि हमारा रेडियस 0.53 एन स्क्वायर बाय जेड है, ठीक है, 0.53 एन स्क्वायर बाय जेड है और एंगस्ट्रॉम में है जो 0.53 N square by Z into ten power.